जय हिंद दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे Avadh University के b.Ed 2nd year के फर्स्ट पेपर का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। दोस्तों अगर आप पिछले पाँच छः साल का क्वेश्चन पेपर उठा के देखेंगे तो कम से कम चार से पाँच बार ये सवाल आपको देखने को मिलेगा। तो हम इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं, आ, बिना किसी देरी के मैं आपको बता दूं कि हम इस वीडियो में देखने वाले हैं दो टॉपिक को, और उनमें से पहला टॉपिक है दोस्तों, पहला टॉपिक है विद्यालय प्रबंधन के बारे में, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं School management. तो ये हमारा पहला टॉपिक होने वाला है। दूसरा टॉपिक होने वाला है दोस्तों school budget, जिसे हम school budget ही कहते हैं, school budget. तो ये दो सवाल आपसे पूछेंगे, विद्यालय प्रबंधन से आप क्या समझते हैं, विद्यालय प्रबंधन के कार्य पर प्रकाश डालिए, या विद्यालय प्रबंधन की आवश्यकता, महत्व, उद्देश्य, इस तरीके से सवाल पूछ देगा। सिमिलरली विद्यालय बजट से आप क्या समझते हैं, इस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए। ये दोस्तों ये सवाल जनरली आपसे आठ नंबर में पूछता है, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों तरीके से पूछ सकता है, हो सकता है दोनों पूछ दे तो फिर तो फिर बल्ले बल्ले। आइए बिना किसी देरी के हम शुरू करेंगे विद्यालय प्रबंधन से। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा, जब हम बात करते हैं विद्यालय प्रबंधन की, तो ये School management, स्कूल में आपको पता है कि इस एक मैनेजमेंट होता है, चेयरमैन सर होते हैं, सेक्रेटरी होते हैं, जो कि हर एक चीज़ देखते हैं। स्कूल ओपन कब होगा, स्कूल क्लोज कब होगा, स्कूल की फ़ीस कितनी रखनी है, स्कूल का वेकेशंस कब होगा, समर वेकेशन में कहाँ जाना है, इन सारी चीज़ों का मैनेजमेंट कौन करता है, स्कूल का मैनेजमेंट। नए टीचर को अगर हायर करना है, टीचर को सैलरी कितनी देनी है, किस बच्चे का फ़ीस माफ़ करना है, किस बच्चे का फ़ीस माफ़ नहीं करना है, ये सारी चीज़ों का देख रेख कौन करता है दोस्तों, School management. स्कूल पर कोई लीगल एक्शन होना हो तो उसका जवाब कौन देगा, School management देगा। तो ये सारी चीज़ें कार्यों के लिए हमारे पास एक School management होता है। अब इसी को आप लिखेंगे कैसे, लिखने की कला है। बीएड क्या है भाई, कुछ नहीं, हमारे लिखने की कला है कि आप किस तरीके से अपने शब्दों में इसको पिरो के लिख सकते हैं। तो फिर वहीं अगर बात कर लें विद्यालय प्रबंधन दोस्तों, विद्यालय प्रबंधन से क्या तात्पर्य है भाई, विद्यालय प्रबंधन से दोस्तों तात्पर्य उस संगठन से। विद्यालय प्रबंधन में कोई एक व्यक्ति नहीं होता, एक ग्रुप ऑफ the people होता है, एक संगठन होता है जो विद्यालय के विभिन्न क्रियाओं को चलाने के लिए। अब, अब इसमें किस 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 है दोस्तों, जैसे प्रिंसिपल्स का हमें हेल्प चाहिए, हमें जो सुपरवाइज़र होते हैं उनका चाहिए, स्टूडेंट, टीचर, जितने भी स्टाफ हैं उन सब का हेल्प चाहिए। तो इन सब की सहायता से दोस्तों, इन सभी को मिलाकर क्या करना है, हमें शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए कार्य करना है। ठीक है, तो मैनेजमेंट क्या है भाई, मैनेजमेंट एक संगठन है जो सभी जो क्रियाओं को सही रूप से चलाने के लिए इन सभी के प्रधानाध्यापक, निरीक्षक, शिक्षार्थी, कर्मचारी सभी से मिलजुल कर कार्य करके शिक्षा के उद्देश्य को प्राप्त करने करे, यही मैनेजमेंट कहलाता है। विद्यालय प्रबंधन से आज से विद्यालय के विशेष उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयासों को मैनेजमेंट अब क्या करता है भाई, प्लानिंग करता है, नियोजित करता है, समन्वित करता है, कोऑर्डिनेटर्स कोऑर्डिनेशन करता है, अभिप्रेरित करता है, टीचर्स को मोटिवेट करता है और कंट्रोल करता है तथा मानविक एवं भौतिक स्रोतों का समन्वय स्थापित करता है। मैनेजमेंट ही देखेगा कि आपकी स्कूल क्या बिल्डिंग्स कैसा है, फर्नीचर कैसा है, लाइब्रेरी है कि नहीं, पानी की व्यवस्था है कि नहीं। तो ह्यूमन रिसोर्सेज और जो फिजिक जो मटेरियलिस्टिक रिसोर्सेज हैं, जो फिजिकल रिसोर्स फिजिकल रिसोर्सेज हैं, उन सभी को मैनेज कौन करता है दोस्तों? मैनेजमेंट करता है। तो मैनेजमेंट क्या करता है भाई? नियोजित करना, प्लानिंग करना, समन्वित करना, अभिप्रेरित करना, नियंत्रित करना, मानवीय एवं भौतिक संशोधनों का संबंध स्थापित करने का कार्य कौन करता है? मैनेजमेंट। तो दोस्तों इसी तरीके से आपको कुछ कुछ बना के लिखना है। और इस पर प्रकाश डालिए, कुछ और आपको पैराग्राफ बनाना है। तो विद्यालय प्रबंधन द्वारा दोस्तों, विद्यालय प्रबंधन द्वारा शिक्षा की प्रक्रिया का संचालन करना होता है। विद्यालय प्रबंधन के में प्रबंधक, प्रधानाचार्य, शिक्षक, कर्मचारी, छात्र, अभिभावक, भौतिक संसाधन, शिक्षण प्रक्रिया आदि निहित है। ये सारा मिला के क्या बनता है? एक School management बनता है। अब आइए School management की आवश्यकता क्यों है? आप देखिए सवाल तो ऐसे ही पूछ देगा कि विद्यालय प्रबंधन पर प्रकाश डालिए या विद्यालय प्रबंधन की व्याख्या करिए। अब उसमें आपको सब हेडिंग और हेडिंग बनाना है। तो आपने लिखा कि विद्यालय प्रबंधन की आवश्यकता जरूरत क्या है। तो भैया देखिए विद्यालय के कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए ही विद्यालय प्रबंधन की आवश्यकता होती है। अब इसमें थोड़ा सा और लिखेंगे कि विद्यालय एक सामाजिक संस्था है। सामाजिक संस्था कैसे? विद्यालय समाज का हिस्सा है और समाज विद्यालय का हिस्सा है। विद्यालय समाज को प्रभावित करता है, समाज विद्यालय को प्रभावित करता है और विद्यालय समाज का एक लघु रूप माना जाता है। इसलिए माना जाता है कि जिस तरीके से समाज में हर एक जाति वर्ग, हर एक ऊंच नीच और हर एक दोस्तों फाइनेंशियली की बात करें, गरीब अमीर, लड़का लड़की, हर एक प्रकार के लोग एक समाज में मौजूद होते हैं, ठीक वैसे ही स्कूल में भी, विद्यालय में भी ये हर एक लोग मौजूद होते हैं। तो इसीलिए विद्यालय को समाज का लघु रूप कहा जाता है। तो विद्यालय एक सामाजिक संस्था है, उसे एक विशेष उत्तरदायित्व निर्वहन करना पड़ता है, एक स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है स्कूल की। अब विद्यालय में बालक समाज के सदस्य के रूप में अध्ययन करते हैं। वास्तव में विद्यालय का प्रमुख केंद्र बालक है। बालक को बहुमुखी विकास की आवश्यकता होती है और विद्यालय में अब मैनेजमेंट का काम यहाँ से आ गया। विद्यालय में योग्य अध्यापक, उपयुक्त भवन, उपयुक्त खेलकूद की व्यवस्था, उचित पाठ्य सामग्री आदि की व्यवस्था ढंग से करना ही किसका कार्य होता है? प्रबंधन का कार्य होता है और इन्हीं को प्रबंध करना ही मैनेजमेंट का कार्य होता है। तो देखा आपने कैसे लिखा, आपने बताया कि किस तरीके से विद्यालय उपयोगी है समाज के लिए और फिर उस समाज को बेहतर बनाने के लिए मैनेजमेंट क्या करता है दोस्तों? योग्य अध्यापक, दोस्तों मैनेजमेंट क्या करता है? योग्य अध्यापक, उपयुक्त भवन, उपयुक्त खेलकूद की व्यवस्था, उचित पाठ्य सामग्री, इन सभी का क्या करता है? व्यवस्थित ढंग से प्रबंध करता है। कौन करता है? School management करता है। इसी तरीके से आपको लिखने लिखते हुए आगे बढ़ना है। यदि इन बातों की उचित व्यवस्था पूरी नहीं किया गया तो क्या होगा? बालक का सर्वांगीण नहीं हो पाएगा। केवल वो विकास, केवल बालक वो पढ़ते ही रह जाएगा, किताब से ही अध्ययन करता रह जाएगा, उसका कंप्लीट डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, समाज का हिस्सा नहीं बन पाएगा। इस प्रकार विद्यालय प्रबंधन विद्यालय की आत्मा है। बिना उचित प्रबंधन के समय साधनों के होते हुए भी विद्यालय एक निर्जीव शरीर के समान है। देखा आपने, इसी को लिखने की कला कहते हैं और ऐसे ही आपको लिखना है।
अगर उचित प्रबंधन ना हो तो फिर क्या है भाई, फिर वो एक निर्जीव निर्जीव शरीर के समान है। किसी भी विद्यालय में के अंदर पर्याप्त मात्रा में छात्र हो, योग्य अध्यापक हो तथा पढ़ने लिखने के पर्याप्त साधन हो, परंतु उचित दोस्तों उचित प्रबंधन के अभाव में शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त सफलतापूर्वक नहीं किया जा सकता, शिक्षा के उद्देश्यों को, को सफलतापूर्वक नहीं पाया जा सकता। समझ में आ गया आपने? इसी तरीके से लिखना है कि अगर आपके पास उपयुक्त शिक्षार्थी हो, उपयुक्त साधन हो, उपयुक्त अध्यापक हो, समय हो, मगर अगर आपके पास उपयुक्त प्रबंधन ना हो तो आप शिक्षा के उद्देश्यों को सफलतापूर्वक प्राप्त नहीं कर सकते। चलिए अब प्रबंधन के उद्देश्य में थोड़ा सा और प्रकाश डालेंगे, हेडिंग डालेंगे ये विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्य। अब आइए इसका क्या उद्देश्य हो सकते हैं भाई। देखिए सबसे पहले मिलजुल कर कार्य करने की कला सिखाना। मैनेजमेंट सबको आपस में, क्योंकि भाई टीचर्स के भी आपस में बनती नहीं है, उन वो उनसे फूले हैं, वो उनसे फूले हैं, तो इस तरीके से प्रबंधन का कार्य है मैनेजमेंट का कि सबको मिलजुल के कार्य करना चाहिए। स्कूल संबंधित जितनी भी गतिविधियां हो उसको संयोजित करे, प्लानिंग करे, ऑर्गेनाइज करे। विद्यालय में सहयोग की भावना लाए, ठीक है, और जटिल कार्यों को भी आसान बना दे, मैनेजमेंट का काम ये है। विद्यालय को सामुदायिक केंद्र के रूप में बनाना, सबके लिए विद्यालय को अच्छा बनाना, और शिक्षा संबंधित प्रयोग तथा अनुसंधान के लिए समुचित व्यवस्था करना, जो भी प्रैक्टिकल हो, जो भी प्रयोग हो, उसके लिए जो भी चीज़ों की ज़रूरत आवश्यकता हो उन सबको उपलब्ध कराना किसका कार्य है दोस्तों, मैनेजमेंट का काम आ, काम है। और यही School management इसीलिए हमें बनाया जाता है, School management की ज़रूरत होती है। अब बात कर लेते हैं विद्यालय प्रबंधन के क्षेत्र, बड़ा विस्तृत क्षेत्र है दोस्तों। विद्यालय प्रबंधन का क्षेत्र बड़ा विस्तृत है। इसके प्रबंध के अंतर्गत सभी शैक्षिक परियोजनाएं आ जाती हैं जो प्रजातंत्र के लिए आवश्यकता की पूरी करती हैं, ठीक है। जैसे छात्रों के संबंध में अध्यापक के लिए, छात्रों के लिए अध्यापक की नियुक्ति, अध्यापक का प्रमोशंस, छात्रों के बारे में विद्या, तो ये सारी चीज़ें एक तमाम क्षेत्र बन जाते हैं। विद्यालय प्रबंधन विद्यालय पढ़े के सभी संबंध, जैसे प्रधान एवं छात्रों के संबंध, छात्र एवं अध्यापक वर्ग का संबंध, ठीक है, और विद्यालय एवं समाज का संबंध, तो स्कूल और समाज का संबंध, स्कूल और पेरेंट्स का संबंध, बच्चे और टीचर का संबंध, इन सभी के बीच में क्या करता है विद्यालय प्रबंधन, School management का रोल होता है। अब आइए कुछ सिद्धांत हैं, इस सिद्धांत को देख लेंगे, फिर उसके बाद ये इतना इनफ है। देखिए मैं आपको बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगा क्योंकि आपको एग्जाम में लिखना लिमिटेड है, आपके पास समय कम है, आपके पास पेज की लिमिटेशन है, तो बस इन्हीं हेडिंग्स को लिखते हुए चलेगा। हेडिंग आप जरूर याद रखिएगा। अब तक आपने हेडिंग में विद्यालय प्रबंधन के के उद्देश्य देख लिए थे अच्छे से और क्षेत्र के बारे में थोड़ी सी। अब सिद्धांत को आप जरा देखिए। पहला है सहकारिता का सिद्धांत, मैं इसको बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। सहकारिता का सिद्धांत मैनेजमेंट का बेसिक प्रिंसिपल है, सिद्धांत है। सहकारिता का मतलब सबको साथ में लेके काम करना, ठीक है। तो रॉबन ने कहा था कि विद्यालय के लिए सबसे आवश्यक बात यह है कि वह सहकारी सभा के रूप में कार्य करे, ठीक है। प्रधान अध्यापक और अध्यापक के बीच में अच्छा सहयोग हो, प्रधानाध्यापक तथा छात्रों में सहयोग हो, अध्यापक तथा छात्रों में सहयोग हो, स्कूल तथा बच्चों के माता पिता में सहयोग हो। तो सहकारिता सबसे पहला क्या है भाई, प्रिंसिपल है School management का, कि एक कोऑपरेशन बना रहे, एक साथ में अच्छे से काम करने की जो शैली है वो बनी रहे सभी के बीच में। तो ये पहला सिद्धांत हो गया। वैसे ही दूसरा दोस्तों सामाजिकता। सामाजिकता जो समाज के प्रति विद्यालय के कर्तव्य हैं उसका निर्वहन School management करे। लचीलापन और अनुकूलता तथा स्थिरता। लचीलेपन का मतलब School management इतना भी स्ट्रिक्ट ना हो जाए, जैसे कोई बच्चे का फीस नहीं तो उसको बाहर कर दे, तो इसको स्ट्रिक्ट कहते हैं, ठीक है। तो इतना भी School management स्ट्रिक्ट नहीं हो सकता, थोड़ा सा उसको फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। और इतना भी फ्लेक्सिबल नहीं हो सकता कि बच्चे टाइम से ही ना आए, बच्चे फीस ही ना जमा करें, तो नुकसान भी तो हो जाएगा, स्कूल का टीचर की सैलरी कैसे देगा। तो थोड़ा सा यहाँ पे क्या करना है, मैनेजमेंट को फ्लेक्सिबल होना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं हो सकता, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट भी नहीं हो सकता, ठीक है। मान लीजिए कोई टीचर की तबीयत खराब है नहीं फिर भी आना है, तो इतना स्ट्रिक्ट भी नहीं हो सकता। तो ये क्या है भाई, School management का एक सिद्धांत है, प्रिंसिपल है। स्पष्ट और सुव्यवस्था, व्यवस्थाएं आपकी अच्छी हो, स्पष्ट हो, क्लियर हो, ठीक है। मानवीय आधार हो भाई, मतलब मानवता आपके अंदर हो, टीचर के प्रति मानवता हो, विद्यार्थी के प्रति मानवता हो। कोई बच्चा अगर होमवर्क नहीं करके आया तो आप इतना ज़्यादा स्ट्रिक्ट मतलब पनिशमेंट, यहाँ इसका मतलब मानवीय एक आधार हो दोस्तों, आप एक मशीन नहीं बना सकते किसी को, ठीक है, इंसानों की तरह आप ट्रीट करेंगे। तो ये क्या है भाई, सिद्धांत है। चलो आ, विचार, विचार का मतलब दोस्तों कि मैनेजमेंट का एक सिद्धांत है कि सबके विचार को सुने जाए। अगर आप मैनेजर हैं या फिर स्कूल के मैनेजमेंट देख रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप you are always best. हालांकि कंपनीज और जॉब में ये कहा जाता है कि बॉस is always right, हालांकि बॉस गलत भी है तब भी we don't have a right to say that you are wrong, no, boss is always correct, ये मत कहा। लेकिन विद्यालय प्रबंधन में हमें विचार विमर्श करना है, तो ये एक सिद्धांत है। अगर आप मैनेजमेंट संभाल रहे हैं तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके सब सभी विचारों को सुने। प्रबंधन को साधन माना जाए, साधन माना जाएगा मतलब ये एक साधन है, आपको हेल्प करता है। अब इसी को रूल और नियम नहीं मान सकते। आपका मेन उद्देश्य क्या होना चाहिए, शिक्षा को प्राप्त करना, मैनेजमेंट को खुश करना। जैसे मैनेजमेंट मान लीजिए प्रॉफिट कमाना आपका कभी पर्पस नहीं हो सकता, ये एक जरिया होता है, थोड़ा प्रॉफिट भी कमा लीजिए और समाज के साथ भी भला करिए। तो विद्यालय प्रबंधन केवल उत्तम साधन के रूप में लिया जाए, उसे शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति का साधन मात्र माना जाए, न कि साध्य। जिन विद्यालयों में प्रबंधन अति अत्यधिक महत्व दिया जाता है वहाँ एक प्रकार का सैनिक अनुशासन वातावरण, मतलब एकदम सैनिक वातावरण नहीं बना लेना है, हमें एक मानवीय और एक प्रबंधन साध्य मानना है, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ गई, यहाँ तक लिख लेंगे। चलिए, सिमिलरली स्वशासन का अवसर विद्यालय का प्रबंध स्वशासन पर आधारित होना चाहिए। स्वशासन छात्रों में खुद से बेहतर सीखने के लिए और अभिभावक का सहयोग, अभिभावक से, इसीलिए पीटीएम होता है, इसीलिए पेरेंट्स से बात की जाती है। तो इस तरीके से अभिभावक का भी हमें सहयोग चाहिए, ठीक है। तो यहाँ तक बात हो गई प्रिंसिपल्स की, सिद्धांत की। अब यहाँ से आपके अगर School management के बारे में अगर आप कुछ पूछता है आपसे तो आप आराम से विद्यालय प्रबंधन का अर्थ लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर उसके बाद विद्यालय प्रबंधन की क्यों ज़रूरत है, यहाँ से कुछ पॉइंट आप निकाल सकते हैं, ठीक। विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्य क्या है, यहाँ से आपको कुछ पॉइंट निकल सकता है। और उसके बाद आप बेहतर यहाँ से सिद्धांत, दोस्तों सिद्धांत ज़्यादा पूछता है तो आप यहाँ से इसके सिद्धांत आसानी से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। चलिए मैं ये और टॉपिक देख लेते हैं, जो टॉपिक है school budget, ठीक है। school budget के बारे में समझ लेते हैं। देखिए बजट वही है, मतलब लेखा जोखा, कितना खर्चा हुआ, कितना आमदनी आई, इसी के बारे में। तो देखिए अब थोड़ा सा इसकी भूमिका लिखेंगे। school budget में दोस्तों पहले की शिक्षा जगत में क्या होती थी, प्राचीन काल में शिक्षा से ही हमारे भारत में शिक्षा का महत्व समझा गया है। शिक्षा पहले ऋषि मुनि दिया करते थे, तो उस समय क्या होता था, शासकों द्वारा, राजाओं द्वारा कुछ अनुदान दिया जाता था या कुछ दान दक्षिणा बच्चों द्वारा दिया जाता था। तो इसमें क्या होती है, शिक्षा में सुधार होती है। वास्तव में शिक्षा पर किया गया व्यय अर्थ व्यर्थ नहीं जाता, शिक्षा पर किया गया व्यय व्यर्थ नहीं जाता, अपितु वह तो देश या राष्ट्र द्वारा किया गया एक विनियोग है, निवेश है, जिसके द्वारा देश के नागरिक आदर्श सुखी होते हैं तथा देश में संपन्नता आती है। कहने का मतलब है, आपने थोड़ी सी भूमिका लिखी कि शिक्षा पे अगर आप पैसा खर्च करते हैं तो आप वेस्ट नहीं करते हैं, एक इन्वेस्ट करते हैं और वो वापस आपको रिटर्न देगा, एक अच्छे नागरिक के तौर पर रिटर्न देगा। अब बात कर लेते हैं कि बजट होता क्या है। देखिए बजट को शाब्दिक अर्थ में आय और व्यय करते हैं, और वास्तव में अगर आप बजट को देखेंगे तो बजट को थैली के रूप में कहा जाता है, थैली, पोटली या गठरी के नाम से जाना जाता है। प्रारंभ में बजट को थैली या पोटली के नाम से जाना जाता है, किंतु धीरे धीरे ये क्या हो गया, आय व्यय पत्र। आय व्यय पत्र का मतलब आपकी आमदनी कितनी हुई, आपकी खर्च कितनी हुई, इसी का पत्र लिखित तौर पर, इसी का लेखा जोखा जाना जाने लगा। इस प्रकार बजट हमारे विभिन्न खर्चों की एक योजना है जो हमारे आय के विभिन्न मदों और जैसे खर्च, बचत तथा निवेश में आवश्यकता व प्राथमिकता अनुसार विवरण को दर्शाता है। हमें दर्शाता है कि हमारी आय कितनी है, हमारे व्यय की क्या प्राथमिकता है, कहाँ पे पहले खर्च करना है, कहाँ पे बाद में खर्च करना है। तो आय और व्यय की लेखा जोखा हमारे व्यय की प्राथमिकता निर्धारित करने वाला पत्र है। बजटिंग एक निश्चित समय की अवधि में होने वाली अनुमानित आय और प्रस्तावित खर्च का प्रपत्र या वितरण तैयार करने की प्रक्रिया है। इस प्रपत्र में आय बढ़ाने के साधनों का भी वर्णन होता है कि कैसे हम इनकम बढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये हो गई बजट के बारे में आप कुछ लिखेंगे। थोड़ा और पॉइंट, बजट हमारी आय और व्यय के समस्त स्रोतों को बताता है। एक अच्छे बजट में यह विशेषता निहित होती है कि उसमें होने वाले समस्त व्यय उनके मूल्यों के अनुसार उपयोगी होते हैं कि किसका व्यय कितना होना चाहिए, किस लायक होना चाहिए ये। अब आइए इसका उद्देश्य क्या, आप बजट करते क्यों, बजट सबसे पहले क्यों करते हैं भाई? बेहतर विद्यालय शिक्षा कार्यक्रम की योजना के निर्माण में सहायक। आपको कोई प्लानिंग करना है स्कूल के बारे में तो उसके लिए आपके पास बजट होना चाहिए। तो ये बजट ही निर्धारित करता है, ये बजट बताता है कि भाई हमारे पास इतना पैसा है, आप ये कार्य कर सकते हैं, तो ये इससे फ़ायदा होता है। विद्यालय के संसाधनों का उचित उपयोग, ठीक है, अगर आपके पास लिमिटेड है तो आप उस लिमिटेड में अच्छा उपयोग करेंगे। अगर आपके पास बजट अच्छा है तो आप और बेहतर मटेरियल्स लेके आएंगे। तो जो भी आपके पास most appropriate use of the school resource है, जो भी रिसोर्सेज हैं, आप उसको बेहतर से बेहतर तरीके से यूज़ कर लें। ये बजट इसीलिए हम रखते हैं। विद्यालय के कार्यक्रम को क्रियान्वयन हेतु रूपरेखा प्रदान करना, फ्रेमवर्क प्रोवाइड कराना कि किसके बाद से क्या करना है। अब जैसे मान लीजिए आपके पास एक ही लैब है, ठीक है, तो आपके पास दूसरा लैब नहीं है, तो आप देखेंगे ना कि कौन से क्लास को हम पहले रखें, फिर उसके बाद किसको रखें, फिर उसके बाद किसको रखें। तो ये बजट का ही हिस्सा है कि आप हम देखेंगे कि लिमिटेड रिसोर्स को कैसे हम यूज़ कर पा रहे हैं। बजट के अनुसार विद्यालय में फर्नीचर, उपकरण, अन्य आवश्यक सामग्री की व्यवस्था की जाती है, ये बजट के द्वारा ही की जाती है, ठीक है। और भी जैसे विद्यालय के कार्यक्रम में मूल्यांकन के लिए उचित दिशा निर्देश होना, विद्यालय में व्यय धन की बचत संबंधित उपायों को बताना कि कैसे हम स्कूल में और बजट बचा सकते हैं, पैसे को बचा सकते हैं, ये विद्यालय बजट बताता है। विद्यालय की कार्य क्षमता तथा शिक्षक एवं कर्मचारी संख्या निर्धारित करना। मान लीजिए पैसे है ही नहीं और आप टीचर पे टीचर भरे जा रहे हैं, आप कर्मचारियों पे भर, तो ये नहीं है। बजट आपको बताएगा, आपको लिमिटेशन देगा कि भाई आपके पास इतना पैसा है, आप संख्या निर्धारित कर लीजिए, आप उसी हिसाब से एम्प्लॉयमेंट रखिए अपने अंदर। कम लाभ व अधिक व्यय वाली योजनाओं को रोक देना, कोई ऐसी योजना है जहाँ से प्रॉफिट कम हो रहा है और लॉस ज़्यादा हो रहा है, तो इसको रोक देना। सहगामी क्रियाओं के संचालन में सहायक होता है। स्कूल में पढ़ाई के साथ जो जो को करिकुलम एक्टिविटी होती है तो उसके लिए सहायक होता है कि हमारे पास इतना बजट है, हम इसी हिसाब, मान लीजिए बजट है ही नहीं और बच्चे को हमने प्लान कर लिया कि हम स्विट्जरलैंड नहीं लेके जा सकते ना, तो बजट के हिसाब से हम को करिकुलम एक्टिविटी रखते हैं। अब आइए बजट के प्रकार देख लेंगे, उसके बाद ये वीडियो समाप्त हो जाएगी। चार प्रकार के बजट हैं, चालू budget, long term budget, traditional budget, special programme budget या विशिष्ट कार्यक्रम बजट। स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, ठीक है। विद्यालय में क्रियाओं, योजनाओं, कार्यशील शिक्षा प्रदान करने के लिए कई प्रकार के बजट होते हैं, चार हैं। पहला चालू बजट। देखिए चालू बजट वो होता है जैसे एक तरफ से स्रोत होना और दूसरी तरफ से व्यय होना, जैसे सैलरी देना, रेंट देना और, और मान लीजिए बच्चों को कि, कि जो आपके पास ज़रूरी चौक, डस्टर, ये सारी चीज़ें खरीदना, तो ये चालू बजट का हिस्सा है। और सैल आय क्या होगा, सैलरी का, बच्चों की फ़ीस लेना, एग्जामिनेशन फ़ीस लेना, तो ये चालू बजट का हिस्सा है जो एक तरफ से आया और एक तरफ से गया, मतलब करंट बजट, ठीक है। विद्यालय के विभिन्न प्रकार की गतिविधियों के संचालन के लिए विभिन्न स्रोत, जैसे राजकीय विद्यालयों में सरकार पैसे भेजती है, छात्रों का शुल्क, परीक्षा शुल्क, खेलों की व्यवस्था शुल्क, मेडिकल शुल्क आदि मासिक वार्षिक लिया जाता है, ठीक है। इस प्रकार विभिन्न स्रोतों से प्राय आय बजट को प्रस्तुत किया जाता है। इससे अध्यापकों, कर्मचारियों को वेतन, सांस्कृतिक कार्यक्रम, परीक्षाएं आदि गतिविधियों में खर्च किया जाता है। इन सब का वितरण जिन्हें पूर्ण होने में किन स्रोतों से आय होती है, कहाँ खर्च होती है, इसको दर्शाना क्या कहलाता है, करंट बजट कहलाता है, चालू बजट कहलाता है। दीर्घकालीन बजट दोस्तों, दीर्घकालीन बजट मान लीजिए सरकार ने कोई दीर्घकालीन कोई जैसे कोई लंबी अवधि की, जैसे लंबी इस क्षेत्र की हमारी साक्षरता दर कम है, लिटरेसी रेट कम है, हमें इसे बढ़ाना है, तो सरकार वहाँ पे स्पेशल बजट देती है। तो इस तरीके के बजट को क्या कहते हैं, दीर्घकालीन बजट, जिसे लंबे समय के लिए, जैसे आ, कुछ शैक्षिक योजनाएं इस प्रकार होती हैं जिन्हें पूर्ण होने में एक वित्तीय वर्ष से अधिक समय लगता है, अर्थात एक वर्ष से अधिक चलने वाली योजनाएं की सामान्यतः पाँच से दस से पंद्रह साल के लिए बनाई जाती है। उनके लिए प्रस्तुत जो भी बजट होता है उसे हम क्या कहते हैं, दीर्घकालीन बजट कहते हैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म बजट। परंपरागत बजट मतलब इस प्रकार के बजट वर्षों से चले आ रहे बजट के समान होते हैं, अर्थात किसी आय व स्रोत के गत, मतलब पिछले साल, जैसे मान लीजिए हर साल यहाँ पे हम ये शिविर करते हैं, हर साल हमारे यहाँ ये कार्यक्रम होता है, हर साल ये चीज़ें होती हैं। जैसे कुछ स्कूल होस्ट करते हैं रा, राज्य स्तर के खेल को, राष्ट्रीय स्तर के खेल को, तो हर साल वो करते हैं, तो वहाँ पे परंपरागत बजट उन्हें कुछ स्पेशल दिया जाता है। अब एक और बात कर लेते हैं, विशिष्ट कार्यक्रम बजट। किसी स्कूल में स्पेशल कुछ होने वाला है तो वहाँ पे हम विशिष्ट कार्यक्रम के लिए हम बजट देंगे, स्पेशल प्रोग्राम के लिए बजट देंगे। इस प्रकार के बजट विशेष कार्यक्रम, जिसके स्कूल में कुछ स्पेशल स्काउट गाइड का शिविर आना हो या कोई स्पेशल प्रोग्राम आना हो, राष्ट्रपति जी आने, कुछ भी मतलब होना, तो वहाँ पे जो बजट दी जाएगी। तो चार तरीके का आपने बजट देखा। दोस्तों कहने का मतलब क्या है ना, ये सब लिखने की कला है। आपने school budget के बारे में समझा, ठीक है, बजट का अर्थ समझ लिया, बजट के उद्देश्य क्या होते हैं, आवश्यकता क्या होती है, ठीक है। उसके बाद बजट के कितने प्रकार होते हैं, चार प्रकार के, बस इस तरीके से लिख देंगे, आपको इससे ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने जो चार तरीके के बजट देखे, current budget, long term budget, परंपरागत बजट और विशिष्ट budget. Current, long term, traditional, special, चालू, दीर्घ, परंपरागत और स्पेशल यानी कि विशिष्ट, ठीक है। इसी तरीके से आपको बनाकर लिख देना है। दो पॉइंट आपने देखा, स्कूल प्रबंधन, School management और स्कूल बजट, बस यहीं से बना के क्या करना है अपने को लिख देना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। इसी तरीके से हम वीडियो को देखते रहेंगे। एक और वीडियो आज ही आपको मिल जाएगी जिसमें और इंपॉर्टेंट सवाल आपको दिए रहेंगे, और ये सवाल वो हैं दोस्तों जिससे पूछे जाते हैं, यकीन मानिए ये पूछे जाते हैं, ये पूछे जाने वाले रिपीटेड और इंपॉर्टेंट सवाल हैं। इसको एक बार प्लीज़ आप एक बार नोट्स जरूर बना लीजिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, एक बार अगर आप लिख लेंगे तो एग्जाम में लिखने में फ़ायदा होगी। तो मैं आशा करता हूँ आप इसको ज़रूर लिखेंगे। मुझे बहुत खुशी हुई ये वीडियो बना के। मैं आशा करता हूँ आपको भी समझ आया होगा। समझ आया होगा दोस्तों कमेंट में राय प्रतिक्रिया दे दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, आ, साथ बने रहिए, नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट में जरूर बात करिएगा, मुझे अच्छा लगता है आपका कमेंट पढ़ के। और कभी फ्री में टाइम भी होता है तो मैं छः छः महीने, दो दो महीने, तीन दिन बाद भी आपकी कमेंट पढ़ता हूँ और उस समय भी रिप्लाई करता हूँ। तो कमेंट आपका पड़ा रहेगा तो मैं जब भी रिप्लाई करूँगा आपको याद आएगा कि हाँ चलो ठीक है, ये मोमेंट था और इस तरीके से पढ़ रहे थे। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, आगे बढ़ते रहिए, टेंशन मत लीजिए। जो भी टॉपिक हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, आप मुझे बता दीजिए, मैं उस पर भी वीडियोस बना दूंगा। चलिए बहुत शुक्रिया, मिलेंगे, ठीक है, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, ठीक है। कमेंट में राय प्रतिक्रिया दें, लाइक सब्सक्राइब ना भूलें। जय हिंद।